नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल technical MCQ में। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर बैक टू बैक क्लासेस आ रही हैं आपके आने वाले एग्जाम NCL का जो होने वाला है 27/12/2020 को। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हमने अपनी क्लास जो है 17 तक क्लास पूरी कंप्लीट कर चुकी है। अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। और आज जो हमारी स्पेशल क्लास है वो है गेज से रिलेटेड। गेज से रिलेटेड हमने ए से 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश की है, जिसके लिए डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं तो गेज में। तो फ्रेंड्स, इस क्लास को जरूर अटेम्प्ट करें आप। 30 क्वेश्चन आएंगे एक के बाद एक। और फ्रेंड्स, यहाँ पर 3 से 4 सेकंड आपको मिलेगा हर क्वेश्चन के लिए। आपको इन चारों ऑप्शन में से कोई एक आंसर को गेस करना है और बताना है कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, सरफेस गेज का दूसरा नाम क्या है? Surface gauge is the second name. Audley caliper, scribing blocks, Lix gauge या फिर उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ these. बताइए फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या हो सकता है? आपका समय स्टार्ट होता है अब। फ्रेंड्स, यहां पर जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, स्क्राइबिंग ब्लॉक। कितने लोगों ने सही बताया? देखते हैं सबमिट करके इसका राइट आंसर सही है कि नहीं। तो जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है। हमारे पहले क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है स्क्राइबिंग ब्लॉक। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर पहली बार चैनल में विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि कभी भी मैं अगर वीडियो डालूं तो आपको सबसे पहले मेरी वीडियो प्राप्त हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा गेज से। आपके सिलेबस के अनुसार ही आपकी पढ़ाई यहाँ पर हो रही है, तो जो है आपको सारे क्वेश्चन को ध्यान से देखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए सभी होंगे, गेज से रिलेटेड ही हैं। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। दूसरा क्वेश्चन है, ड्रिल ग्राइंडिंग गेज का कोण होता है। Drill is the angle of the grinding gauge. तो ये चार ऑप्शन है, 118 डिग्री, 121 डिग्री, 122 डिग्री या फिर 133 डिग्री। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। यहाँ जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन, जी हाँ बिल्कुल करेक्ट, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है 121 डिग्री। सबमिट करके देख लेते हैं इसे कि ड्रिल ग्राइंडिंग गेज का कोण कितना होता है। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है, जैसा कि आप देख सकते हैं राइट का चिन्ह आ गया, राइट का। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, फिलर गेज का उपयोग खालिस्तान के लिए होता है। Feeler gauge is used for छेद की सटीकता की जांच के लिए, checking the accuracy of hole, सतह खुरदरेपन की जांच के लिए, मैचिंग भागों के बीच की दूरी की जांच के लिए, नन ऑफ this. तो बताइए राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर। राइट आंसर आपका क्या हो सकता है तीसरे क्वेश्चन के लिए, देखते कितने लोगों को पता है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप ये है आपके लोग, आप लोगों के लिए मैं रोज एक जो है वीडियो लेकर आ ही रहा हूँ, तो आपको क्या करना है, केवल और केवल इन वीडियो को अटेम्प्ट करना है सारे क्वेश्चनों को और गेस करना है केवल। और आखिरी में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ये बता दिया करें कि आपके 30 में से कितने सही हुए, या फिर जितने भी मैं क्वेश्चन लेके आता हूँ आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये एज it is आपकी NCL की परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। देख लीजिएगा, आपको एज it is question मिलेंगे। तो चलिए इसका राइट आंसर बताने के समय आ चुका है। यहाँ पर जो राइट आंसर जो ऑप्शन सी जितने लोगों ने बताया बिल्कुल करेक्ट है। मैचिंग भागों के बीच की दूरी जांच करने के लिए हम फिलर गेज का प्रयोग करते हैं। देख लेते हैं सबमिट करके। जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है आप। चलिए आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, वायर गेज किस काम में प्रयोग होता है? In which work is the wire gauge used? Rod का व्यास मापने के लिए, ड्रिल का एंगल मापने के लिए, तार सीट की मोटाई मापने के लिए, या फिर नन ऑफ the above. बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। चौथे क्वेश्चन के लिए थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। वायर गेज किस काम में प्रयोग होता है? तो जी हाँ, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, तार या सीट की मोटाई मापने के लिए हम वायर गेज का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। देख लेते हैं सबमिट करके। जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है थर्ड ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, पांचवा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। What is the full form of S W G with respect to wire measurement? तार मापने के संबंध में एस डब्ल्यू जी का पूर्ण रूप क्या है? यह है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपका। यही क्वेश्चन आपका वायर मतलब जो गेज चैप्टर है या टॉपिक है उससे बार बार पूछा जाता है आपकी परीक्षाओं में। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा? Supportive wire gauge, standard wire gauge, standard wide gauge या फिर स्टील वायर गेज। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है यहाँ पर, ए बी सी या फिर डी। बिल्कुल करेक्ट, जो भी हमें ऑप्शन बी बता रहे हैं स्टैंडर्ड वायर गेज, वो बिल्कुल करेक्ट है। देख लेते हैं सबमिट करके। तो जो जितने विद्यार्थियों ने हमें ऑप्शन बी बताया बिल्कुल करेक्ट हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छठवां क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। फिलर गेज का दूसरा नाम क्या है? The other name of the feeler gauge is thickness gauge, flat gauge, flat belt gauge या फिर स्लिप गेज। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है हमारे छठवें क्वेश्चन के लिए। जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट हैं आप, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है थिकनेस गेज। या फिर दूसरा नाम क्या है इसका बताइए। चलिए, कितने लोगों को पता है दूसरा नाम क्या है इसका? क्लियरेंस गेज भी कहते हैं, याद रखिएगा हमेशा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं, कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं। ये सातवां क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। एक पेंच या बोल्ट में प्रति इंच चूड़ियों की संख्या किस गेज से मापी जाती है? आपका क्वेश्चन है कि क्या है, number of thread per inch screw bolt is checked by. तो बताइए राइट आंसर क्या होगा आपका क्वेश्चन ये रहा। राइट आंसर बताइए, राइट आंसर क्या हो सकता है? Vernier caliper, dial gauge, screw pitch gauge या फिर प्लग गेज। एक पेंच या बोल्ट में प्रति इंच चूड़ियों की संख्या किस प्रकार के गेज से मापी जाती है? अगर फ्रेंड्स पिच या पिच प्रति एम एम आ जाए या प्रति इंच आ जाए तो यहाँ पर आपको किस से मापना है? तो जी हाँ बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है, स्क्रू पिच गेज का प्रयोग करेंगे आप। ठीक है, चूड़ियों को मापने के लिए पिच आया और पिच को ही चेक करना है तो स्क्रू पिच गेज का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आठवां क्वेश्चन, खालिस्तान का प्रयोग छिद्र की जांच के लिए किया जाता है। Blank is use for inspection cylindrical hole. अगर आपको इंस्पेक्शन करना है सिलेंड्रिकल होल का तो आप किस गेज का प्रयोग करेंगे? चार ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर बताइए मुझे क्या हो सकता है right answer. Snap gauge, plug gauge, ring gauge या फिर पोजीशन गेज। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, प्लग गेज। जितने भी लोग बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है। देख लेते हैं हम इसे। सबमिट प्लग गेज का प्रयोग करते हैं अंदरूनी छिद्र की जांच के लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, क्या है? Which of the following grade of slip gauge is not specified by the BIS? निम्नलिखित में से स्लिप गेज का कौन सा प्रकार इनमें से नहीं है? फ्रेंड्स पहले है या नहीं है ये पूछा क्या है क्वेश्चन में, आपको अब ये देखना है। तो बताइए इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है? ग्रेड 0 0, ग्रेड 0, ग्रेड 1 या ग्रेड 3, इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है, टाइप्स का नहीं है स्लिप गेज का, ये बताना बीआईएस के अनुसार। तो बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है? जी हाँ राइट आंसर है, बताइए क्या हो सकता है। जितने भी लोग ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पर ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, बाकी ये तीनों प्रकार के होते हैं। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आपको तैयारी जो है जी जान से करना है, क्योंकि अब आपको देखिए मौके बहुत कम हैं। जैसा कि आपको पता ही है कोरोना के कारण कोई भी एग्ज़ाम जो है नहीं हो पा रहा, केवल और केवल आपका एग्ज़ाम सबसे पहले यही हो रहा है। और जो बच्चा अच्छे से मेहनत कर लेगा, जो सारी वीडियो को देखेगा और अच्छी कड़ी मेहनत कर रहा होगा, वो निश्चित ही सेलेक्ट होगा, ये मेरा विश्वास है। बस आप ऐसी मेहनत करते रहिए, आपको ज़रूर जो है एन NCL का एग्ज़ाम ज़रूर आप क्वालिफाइड कर ही लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रेड के स्लिप गेज का प्रयोग कारीगर द्वारा टूल रूम वर्क में किया जाता है? तो टूल रूम में आप किस ग्रेड के स्लिप गेज का प्रयोग करेंगे? ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 0 या ग्रेड 0 0? बताइए राइट आंसर क्या होगा दसवें क्वेश्चन के लिए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ग्रेड 1 का प्रयोग करेंगे हम। टूल रूम की बात आ गई तो ग्रेड 1 यहाँ पर राइट आंसर होगा। देख लेते हैं, जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इलेवेंथ क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, रिंग गेज का प्रयोग किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? What is the purpose of ring gauge? कितने लोगों को पता है रिंग गेज के बारे में? तो बताइए रिंग गेज का पर्पस क्या हो सकता है? बाहरी चूड़ियों की जांच करने के लिए, बाहरी व्यास को चेक करने के लिए, गोलाकार छिद्र को मापने के लिए या फिर टेपर शाफ्ट के डायमीटर को मापने के लिए। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है यहाँ पर? तो जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है, आप लोग ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है, चेक द आउटसाइड डायमीटर, बाहरी व्यास के चेक करने के लिए हम रिंग गेज का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है। आपका सही हुआ है कि नहीं ये बताएं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बिना टाइम वेस्ट किए, ये रहा आपके सामने। Fixed type of snap gauge will have, स्थिर स्नैप गेज में खालिस्तान होते हैं। Go no go on either ends, go no go end on the same end, go no go separately या फिर गो नो ऑन बोथ एंड। बताइए राइट आंसर क्या होगा। फिक्स्ड टाइप में स्नैप गेज में गो नो गो एंड किस तरफ होते हैं, ये सिंपली आपसे पूछा गया है। तो जो राइट आंसर फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, option B go and no go on the same end, एक ही तरफ होते हैं फिक्स में, याद रखिएगा हमेशा, बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिमिट प्लग गेज का गो सिरा, तेरहवां क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके सामने, खालिस्तान में होता है, लंबाई में बड़ा, लंबाई में छोटा, दोनों एक बराबर या उपरोक्त सभी। तो लिमिट कौन सा, ध्यान से पढ़ें क्वेश्चन क्या है हमारा, उसके अनुसार ऑप्शन। लिमिट प्लग गेज का गो सिरा, तो यहाँ पे लंबाई में क्या होता है, जी हाँ बिल्कुल करेक्ट, ऑप्शन ए बड़ा होता है। देख लेते हैं सबमिट करके, जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है हमारा, पंद्रहवा सॉरी चौदहवा क्वेश्चन है हमारा, fourteenth question. Hardness of slip gauge is should be, slip gauge की लगभग हार्डनेस कितनी होती है ये आपको बताना है। साठ एच आर सी, उनसठ एच आर सी, तिरसठ एच आर सी या फिर अट्ठावन एच आर सी। स्लिप गेज की हार्डनेस कितनी होती है बताइए। तो यहाँ पर जो फ्रेंड्स राइट आंसर है मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, तिरसठ एच आर सी होती है स्लिप गेज की हार्डनेस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, फिफ्टींथ क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। वर्कशॉप में सामान्य तौर पर किस ग्रेड के स्लिप गेज का प्रयोग किया था? अभी सबसे पहले टूल रूम में आया था तो क्या आया था उसका राइट आंसर ग्रेड वन। अब यहाँ पे आपको लिए क्या पूछा है, वर्कशॉप। तो बताइए वर्कशॉप के लिए किस ग्रेड के स्लिप गेज का प्रयोग करेंगे आप, बताइए ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड जीरो या ग्रेड जीरो जीरो, बताइए किसका प्रयोग करेंगे आप। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है, ऑप्शन बी ग्रेड जीरो टू का प्रयोग करेंगे हम, यानी ग्रेड टू का प्रयोग करेंगे वर्कशॉप में स्लिप गेज का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्सटीन क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। निम्नलिखित में से किस गेज का प्रयोग कार के साथ टूल को अलाइन करने के लिए किया जाता है? ऐसा कौन सा गेज है जिसका प्रयोग अलाइनमेंट में किया जाता है? Which one of the following gauge is used to align the lathe tool with the work. तो फ्रेंड कभी कभी क्या होता है कि हिंदी में जो है क्वेश्चन सही से लिखा नहीं होता, ये आपको मैं एक एडवाइस दे रहा हूँ आपके एग्जाम के लिए। कभी-कभी क्या होता है कि जो हिंदी होती है उसमें परफेक्ट जो क्वेश्चन होता है वो लिखा नहीं होता है, तो आपको हमेशा प्रेफर जो करना है वो इंग्लिश लैंग्वेज को प्रेफर करना है, ठीक है फ्रेंड्स, हमेशा याद रखिएगा। तो यहाँ पे बताइए राइट आंसर क्या होता, बताइए आपके अनुसार किस गेज का प्रयोग अलाइन के लिए किया जाता है लेथ टूल में। तो यहाँ पर जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा, सेंटर गेज का प्रयोग करेंगे। देख लेते हैं सबमिट करके इसे हम।
जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को तो लाइक कर ही लें आप और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कौन सेवनटीन क्वेश्चन है, गेज निर्मित या बनाए जाते हैं cast steel, alloy steel, mild steel या फिर फास्फोरस ब्रांच। और हमेशा याद रखिए आपको ऑप्शन के अनुसार आंसर देना पड़ता है। बताइए राइट आंसर यहाँ पर क्या हो सकता है, गेज किसके बनाए जाते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है आप लोग, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है, अलॉय स्टील। देख लेते हैं। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 18 क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से कौन से गेज पर गो और नो गो साइज एक ही साइड पर होते हैं? Which of the gauge has go and no go gauge as at its one end. Friends, मैं आपको बता दूं अभी तक जितने भी एग्जाम हुए हैं उसमें ये क्वेश्चन निरंतर पूछा गया है, तो ये आपके लिए आईएमपी तो हो गया है, वेरी आईएमपी। ठीक है, ये क्वेश्चन अगर गेज आ रहा है तो ये क्वेश्चन निश्चित ही लिख के ले लो, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। इसको आपका अगर एक नंबर जो है आपको चाहिए तो इस क्वेश्चन को कर लें आप। ठीक है, 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 90 मिनट आपका ड्यूरेशन ऑफ टाइम होगा, तो एक क्वेश्चन ये निश्चित तौर पर आएगा अगर गेज से पूछा जाता है तो। तो इसका राइट आंसर कितने लोगों को पता है, चलिए बताइए। जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट, प्रोग्रेसिव प्लग गेज कहलाता है वह। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 19 क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, एक ब्लॉक स्प्लिट लेवल का प्रयोग किस प्रकार के मापों को जांचने के लिए किया जाता है? Block spirit level is used for checking the, बताइए राइट आंसर क्या होगा? Vertical level only, horizontal level only, vertical and horizontal only दोनों, या फिर एंगुलर मेजरमेंट ओनली। बताइए राइट आंसर क्या होगा आपके 19 क्वेश्चन के लिए। जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट। जितने भी लोग मुझे ऑप्शन सी बता रहे हैं वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल ओनली, बिल्कुल करेक्ट हैं आप लोग। जो ब्लॉक स्प्लिट लेवल होता है उसका प्रयोग वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है। देख लेते हैं हम सबमिट करके, यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन हमारा ये रहा, गेज नंबर घटने पर सीट की मोटाई पे क्या फर्क पड़ता है ये आपको बताना है। With the decreases in gauge number the thickness of sheet metal is to, बताइए इंक्रीज होती है कि डिक्रीज होती है ये आपको बताना है, या घटती बढ़ती दोनों रहती है, समान रहती है, ये बताना आपका। गेज नंबर अगर घट रहा है तो सीट की मोटाई पे क्या फर्क पड़ेगा? जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है आप लोग, इसका अपोजिट होता है, बढ़ती है, घटेगी तो उसकी जो मोटाई वो बढ़ेगी। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है। देख लेते हैं सबमिट करके। जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है आप लोग। आगे बढ़ते हैं 21 या ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, निरीक्षण कमरे में गेज किस तापमान पर स्थिर रखे जाते हैं? आपको टेम्परेचर बताना है, at the what standard temperature are the gauge kept in the inspection room. तो बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है? Twenty one degree, twenty one Fahrenheit, twenty degree या फिर 20 फ़ारेनहाइट। कितने लोगों को पैसा है पता है इसका राइट आंसर बताइए मेरे को, जल्दी से बताइए, गेस करें।
तो यहाँ जो राइट आंसर फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं 20 डिग्री जितने भी लोग बताने बिल्कुल करेक्ट हैं आप लोग। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है। इंस्पेक्शन रूम का जो स्टैंडर्ड तापमान होता है वो होता है 20 डिग्री। निम्नलिखित में से किस यंत्र का प्रयोग अंदरूनी बड़े व्यास को मापने के लिए किया जाता है? यहाँ पे ध्यान देना है क्या लिखा है, ये एक लाइन से आपका क्वेश्चन जो है बन जाता है सही, बड़े व्यास को मापने के लिए। बताइए राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, टेलीस्कोप गेज का प्रयोग किया जाएगा। देख लेते हैं सबमिट करके। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आपका क्या है ये भी देख लें। भारतीय मानक के अनुसार स्लिप गेज के एक विशेष समूह में खाली स्थान होते हैं। As per Indian standard a special set of slip gauge content of consist of, बताइए फ्रेंड्स कितने सेट होते हैं या कितने पीस का एक स्लिप गेज स्टैंडर्ड होता है। चार ऑप्शन आपके सामने, राइट आंसर क्या हो सकता है जल्दी से बताएं। 81 पीस, 111, 113 या 112। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट, 112 पीस का होता है स्टैंडर्ड स्लिप गेज का सेट। देख लेते हैं सबमिट करके। जी हाँ राइट आंसर है ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। टेलीस्कोप गेज की रेंज क्या होती है ये बताना है आपको। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है चार ऑप्शनों में। ऑप्शन फर्स्ट 3.2 से 12.7 तक, 3.5 से 12.8 तक, 12.7 से 152.4 तक या 11.5 से 151.2 तक। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। टेलीस्कोप का पूछा है आपसे, टेलीस्कोप गेज की रेंज क्या होती है। तो जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है, जितने भी लोग मुझे ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है। बारह दशमलव सात से एक सौ बावन दशमलव चार तक होती है और तीन दशमलव दो से बारह दशमलव सात तक किसकी होती है? स्मॉल हेल गेज, होल गेज की, याद रखिएगा यहाँ से भी। यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन सी। देख लेते हैं सबमिट करके। जी हाँ राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 25, प्लग गेज का उपयोग किस लिए किया जाता है? अब आपको बताना है प्लग गेज का purpose. What is the purpose of plug gauge? Check the outside thread, check the ring hole diameter, check the taper hole diameter या चेक द इनसाइड डायमीटर. बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है, चेक द इनसाइड डायमीटर. अंदरूनी जांच के लिए, होल की जांच के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? प्लग गेज का। आगे बढ़ते हैं, 26 क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। साइन बार के उपयोग द्वारा कोणों के मापन के लिए स्लिप गेज की ऊंचाई तथा ब्लैंक यानी खाली स्थान के मध्य के अनुपात के अनुसार निर्मित कोण होता है। बड़ा ही सरल क्वेश्चन है, राइट आंसर क्या हो सकता है बताइए। Height of the sine bar यानी साइन बार की ऊंचाई, स्लिप गेज की संख्या या साइन बार की लंबाई या साइन बार की चौड़ाई। बताइए राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर। थोड़ा सा समय देते हैं, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। साइन बार के उपयोग द्वारा कोणों के मापने के लिए स्लिप गेज की ऊंचाई तथा खाली स्थान के मध्य के अनुपात के अनुसार निर्मित कोण होता है। तो यहाँ पर चलिए मैं बता देता हूँ, राइट आंसर है ऑप्शन सी, साइन बार की लंबाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। जी हाँ यहाँ पर राइट आंसर था ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ट्वेंटी सेवन्थ क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। साइन बार के साथ कोण की सेटिंग करते समय समकोण की कौन सी भुजा साइन बार को निरूपित करती है? Well setting angle with the sine bar, which side of the right angle does the sine bar represent? तो बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो सकता है यहाँ पर? राइट आंसर क्या हो सकता है बताइए मुझे। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी हाइपोटेनियस साइड यानी विकर्ण भुजा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं सबमिट करके। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है ऑप्शन सी ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन के लिए। ट्वेंटी एट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। महीन स्क्रू चूड़ी तथा फ्लैंक एंगल स्वरूप की जांच किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? The flank angle and the form of the fine screw thread can be checked by using a. तो यहाँ पर आपको यानी बारीक चूड़ी के फ्लैंक एंगल चेक करना है तो किसके द्वारा चेक होगा यहाँ पर ये बताना है। राइट आंसर क्या होगा जरूर बताएं। Plug gauge, optical projector, thread micrometer या नन ऑफ दिस। बताइए अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो सकता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर फ्रेंड्स मैं आपको आपको बता देता हूँ, ऑप्टिकल प्रोजेक्टर यहाँ पर राइट आंसर होगा। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट आप सोच रहे हैं, ऑप्शन ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है ट्वेंटी एट क्वेश्चन के लिए, देख सकते हैं आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। गोलाकार शाफ्ट का व्यास मापने के लिए किस प्रकार की गेज का प्रयोग किया जाता है? Blank is use for inspection cylindrical shaft. तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन में आपको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है शाफ्ट का व्यास मापने के लिए किस प्रकार के गेज का प्रयोग किया जाता है। तो अगर शाफ्ट की बात आ जाएगी तो वहाँ पर राइट आंसर आपको लगा के आना है स्नैप गेज। ठीक है, हमेशा याद रखिएगा, देख सकते हैं आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आपका, गेज की शुद्धता टेम्पलेट की अपेक्षा खालिस्तान होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग मुझे देंगे कहाँ पर, कमेंट सेक्शन में, और बताएंगे कि आपके थर्टी में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो फ्रेंड्स अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें, ताकि मैं तब कभी भी अगर आपके लिए वीडियो डालूं तो आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाए। आपका NCL का एग्जाम की तैयारी हमारे चैनल पर चल रही है, सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। प्रीवियस ईयर के पेपर की 4000 MCQ PDF की लिंक भी जो है आपको सारी जो लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड की गई हैं, तो जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं।